Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. इस वीडियो में हम बात करेंगे defence and military exercises of India. India के जितने भी जो sainya abhyas हुए हैं लास्ट के थ्री मंथ में, उसके बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। Current affairs का ये टॉपिक है। और वीडियो को स्टार्ट करने के पहले आपसे कहूंगा, लास्ट थ्री मंथ के books and authors, last four month के इंडेक्स रैंकिंग यानी कि सूचकांक और रैंकिंग, इस दोनों वीडियोस को भी आप ज़रूर देखें। इसके साथ साथ June current affairs का प्लेलिस्ट है और July current affairs के दो वीडियोस अपलोड कर दिए गए हैं, तो उन सारे वीडियोस को आप देख सकते हैं। उन सारे वीडियोस का लिंक प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में है। तो हम बात करेंगे इसमें defence exercises जो कि लास्ट थ्री मंथ के हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं, जो पहला है वो है स्लाइनेक्स। स्लाइनेक्स किन दो देशों के बीच हुआ था? तो भारत और श्रीलंका के बीच हुआ था। भारत श्रीलंका के बीच हुआ था। इसका दसवां एडिशन था, दसवां संस्करण था बायलैटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज, जो कि कोलंबो में हुआ था, श्रीलंका के कोलंबो में हुआ था। भारत की तरफ से जो पार्टिसिपेट किया था वो था आईएनएस किल्टन और आईएनएस सावित्री। इस दोनों ने इंडिया को रिप्रेजेंट किया था। चेतक हेलीकॉप्टर और Dornier maritime patrol aircraft participant भी रहे थे इसमें। तो स्लाइनेक्स, जैसा आपकी आपको नाम से ही हिंट लग रहा है, श्रीलंका और इंडिया का एक्सरसाइज था, ये कोलंबो में हुआ था, दसवां एडिशन था। नेक्स्ट है exercise Cope India 23। Indian air force और यूएस एयरफोर्स ने पार्टिसिपेट किया था कहाँ? एयरफोर्स स्टेशन अर्जन सिंह, जो कि वेस्ट बंगाल के पानागढ़ में है। अर्जन सिंह बेस इसका नाम रखा गया था कुछ साल पहले, तो वेस्ट बंगाल के पानागढ़ में है ये। इसमें Sukhoi S U thirty M K fighter aircraft ने पार्टिसिपेट किया था इंडिया की तरफ से। एक्सरसाइज कोप इंडिया। अब ऐसे नामों में थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है जहां की कंट्रीज के नेम को इंक्लूड नहीं किया जाता है। तो कोप इंडिया भारत और यूएसए के एयरफोर्स के बीच में पार्टिसिपेशन हुआ था airbase Arjan Singh airbase Panagarh West Bengal में। तीसरा है वो है offshore security exercise Prasthan. Exercise Prasthan Indian navy ने कंडक्ट किया था कहाँ? मुंबई हार्बर में। ऑफशोर सिक्योरिटी एक्सरसाइज जो कि मुंबई हार्बर में कंडक्ट किया गया था to verify the policies and methods of handling potential emergency on oil production platform. Oil production और ऑयल का कैसे एक्सट्रैक्शन होता है, वो ट्रांसफर कैसे होता है, उस चीज़ के लिए ऑफशोर सिक्योरिटी एक्सरसाइज था Indian navy के द्वारा, तो इसका नाम था प्रस्थान। नेक्स्ट है military exercise X Kavach. X Kavach कहाँ हुआ था? अंडमान और निकोबार कमांड ने कंडक्ट किया था। Assets of the Indian arm force, army, navy, air force और इंडियन कोस्ट गार्ड, इन चारों ने मिलके आपस में इस मिलिट्री एक्सरसाइज को किया था एक्स कवच। अंडमान और निकोबार कमांड ने कंडक्ट किया था इसको। अगला है अजय वॉरियर 2023।
भारत और यूके के जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज का नाम अजय वॉरियर 2023। कहाँ हुआ था ये? सैलिसबरी प्लेन्स ऑफ यूके, तो यूनाइटेड किंगडम में हुआ था। Not don't get confuse with Uttarakhand. तो Salisbury Plains of UK, United Kingdom. Indian Army soldiers from the Bihar Regiment and Indian Army Infantry Regiment participated in the exercise. तो अजय वॉरियर किन दो देशों के बीच हुआ? भारत और यूके के बीच हुआ। कहाँ था? Salisbury Plains of United Kingdom. Next है exercise Orion, multilateral military exercise रहा ये। इंडियन एयरफोर्स ने पार्टिसिपेट किया। कहाँ हुआ ये? फ्रांस के मॉन्ट डे मार्शन एयरबेस में, मॉन्ट डे मार्सन एयरबेस में हुआ था। France air space force, air force from Germany, Greece, Italy, Netherland, UK, Spain and the USA also participate in the exercise. तो ये सारे देश के एयरफोर्स ने भी पार्टिसिपेट किया था इसमें, इसलिए यह मल्टीलैटरल military exercise exercise Orion हुआ था ये फ्रांस में। The Indian Air Force contingent comprises 4 Rafale, 2 C-17, 2 IL-78 aircraft with 165 air warriors. ठीक है, तो ये इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट था फॉर एक्सरसाइज ओरियन। नेक्स्ट है अल मुहिद अल हिंदी 23। तो भारत और सऊदी अरब के बीच होने वाला ये बायलैटरल नेवल एक्सरसाइज कहाँ हुआ था? सऊदी अरब के अल जुबैल में। अल मुहिद अल हिंदी 23 भारत और सऊदी अरेबिया के बीच होने वाला था, हुआ ये नेवल एक्सरसाइज। अगला है Buland Bharat. Buland Bharat Indian arm force के द्वारा कंडक्ट कराया गया था, फायर पावर ट्रेनिंग एक्सरसाइज था। ये कहाँ हुआ था? अरुणाचल प्रदेश के Mandla high altitude firing range में, अरुणाचल प्रदेश के Mandla high altitude firing ranges में हुआ था और इसको कंडक्ट किया था इंडियन आर्म फोर्स ने। Buland Bharat and integrated surveillance fire power training exercise, तो ये नेशनल ही था, इसमें इंडिया ने ही कंडक्ट किया था अरुणाचल प्रदेश में आर्म फोर्स के द्वारा। अगला है India Thai CORPAT coordinated patrol, तो ये 35वां संस्करण था भारत और थाईलैंड के बीच। कहाँ ये हुआ था? International maritime boundary line Andaman sea में, अंडमान सी के I M L, I M B L में, international maritime boundary line Andaman sea. INS Kesari ने पार्टिसिपेट किया था भारत की तरफ से इंडो थाई कॉर्पेट, जो कि 35वां संस्करण था। अगला है समुद्र शक्ति, जो कि चौथा संस्करण था, bilateral naval exercise Indian navy and Indonesian navy. तो भारत और इंडोनेशिया के बीच जो होता है समुद्र शक्ति, ये हुआ था बैटम इंडोनेशिया में। भारत की तरफ से आईएनएस कावरत्ती ने हिस्सा लिया था इसमें। INS Kavaratti from India participated in Samudra Shakti fourth edition 2023।
नेक्स्ट है एक्सरसाइज इनियोकॉस 23 और ये था multinational air exercise hosted by Greece air force. तो ग्रीस में हुआ था ये at its Andravida airbase in western Peloponnese. Total 11 countries have participated in this exercise. तो ग्रीस को मिला के कुल 11 देश, 11 देश ने इसमें हिस्सा लिया था और इसके बारे में डिस्कस किया था मैंने मे current affairs वाले वीडियो में। इनियोकॉस, तो ग्रीस को मिला के कुल 11 देश ने इसमें हिस्सा लिया था। अगला है अग्निदमन 23। अग्निदमन ये म्यूचुअल फायर फाइटिंग एक्सरसाइज था, ये नेशनल military exercise था to train the personnel of both civil and military agencies. ये कहाँ हुआ था? सदर्न कमांड पुणे में, headquarter of southern command Pune में ये हुआ था अग्निदमन 23। म्यूचुअल फायर फाइटिंग एक्सरसाइज था ये अग्निदमन 23। नेक्स्ट है एकता। एकता छठा संस्करण था भारत और मालदीव्स के बीच, जो कि मालदीव्स में हुआ। इसके साथ साथ एकुवेरिन, एकुवेरिन एक्सरसाइज एकुवेरिन जो कि बारहवां संस्करण था, bilateral joint military exercise between Indian army and Maldives. तो भारत और मालदीव्स के आर्मी का ये ज्वाइंट military exercise था एकुवेरिन, जो कि बारहवां संस्करण था। कहाँ हुआ? उत्तराखंड के चौबाटिया में। National defence force commenced at Chaubatia, Uttarakhand. Ekuverin Bharat और मालदीव्स और एकता भी भारत और मालदीव्स का ज्वाइंट एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है इंडिया, फ्रांस और यूएई, तीन देशों ने पहला first edition of trilateral maritime partnership exercise conduct किया। कहाँ? गल्फ ऑफ ओमान में। ओमान की खाड़ी गल्फ ऑफ ओमान में भारत, फ्रांस और यूएई ने हिस्सा लिया। पहला संस्करण था ट्राइलेटरल मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज। उसके बाद है naval exercise, multilateral naval exercise Komodo. Komodo इसमें भारत की तरफ से आईएनएस सतपुरा ने पार्टिसिपेट किया था, जो कि चौथा संस्करण था, फोर्थ एडिशन था मल्टीलैटरल नेवल एक्सरसाइज कोमोडो का। कहाँ हुआ था ये? इंडोनेशिया के साउथ सुलावेसी में, साउथ सुलावेसी के मकस्सर में हुआ था, जो कि इंडोनेशिया में, और एक्सरसाइज कोमोडो में हिस्सा लिया था आईएनएस सतपुरा ने। अगला है अग्निअस्त्र एक। अग्निअस्त्र Indian army का नॉर्दर्न कमांड कंडक्ट कराया था इसे लद्दाख में। Indian army के नॉर्दर्न कमांड ने इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया था, जो कि डोमेस्टिक एक्सरसाइज था, नेशनल एक्सरसाइज था। ये हुआ था ईस्टर्न लद्दाख में अग्निअस्त्र। अगला है एक्स खान क्वेस्ट, उन्नीसवां संस्करण था multinational peace keeping joint exercise X Khan quest conducted at Ulaanbaatar Mongolia. Indian army बाकी के 26 देशों के साथ पार्टिसिपेट किया था, तो 26 तो बिल्कुल आपको याद नहीं रखने हैं। तो उन्नीसवां संस्करण था एक्स खान क्वेस्ट, कहाँ हुआ था? मंगोलिया के उलानबातर में।
अगला है Ranvijay. Ranvijay the Indian air force conducted exercise in CSC Prayagraj, central arm command Prayagraj, UP. UP के प्रयागराज में हुआ था, इंडियन एयरफोर्स ने कंडक्ट किया था रणविजय। अगला है Sudarshan Shakti 2023। South Western Command of Indian Army unites along the western border of Rajasthan and Punjab. तो सुदर्शन शक्ति ये भी था national domestic exercise, Indian army का साउथ वेस्टर्न कमांड ने कंडक्ट किया इसे राजस्थान और पंजाब बॉर्डर पे। नेक्स्ट है आर्कटिक चैलेंज एक्सरसाइज 2023। फिनलैंड, नॉर्वे और स्वीडन ने होस्ट किया था, बाकी नेटो कंट्रीज भी इसमें पार्टिसिपेट किए थे। ये छठा मल्टीनेशनल आर्कटिक चैलेंज था। आर्कटिक चैलेंज एक्सरसाइज छठा संस्करण था। फिनलैंड, नॉर्वे और स्वीडन ने इसमें हिस्सा लिया था, इसमें भारत ने हिस्सा नहीं लिया था। ठीक है, तो ये कंडक्ट हुआ था, इसमें नेटो कंट्रीज शामिल हुए थे। अगला है जाइमैक्स। जाइमैक्स भारत और जापान का मैरीटाइम फोर्स एक्सरसाइज है, सातवां संस्करण था इस बार का, कंडक्टेड इन विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम में कंडक्ट कराया गया JIMEX. Edition marks the eleventh anniversary of JIMEX, जब फॉर्म हुआ था 2012 में, लेकिन जो एक्सरसाइज हुआ conduct mutual exercise joint exercise, इसका ये सातवां संस्करण था। जाइमैक्स भारत और जापान के बीच का मैरीटाइम फोर्स एक्सरसाइज। तो ये था लास्ट के 3 मंथ का मिलिट्री defence exercise जिसमें भारत ने हिस्सा लिया था और कुछ डोमेस्टिक थे, कुछ इंटरनेशनल थे। और आप बाकी के वीडियोस अपकमिंग डेज में जो आएंगे उन्हें आप ज़रूर देखना। So thank you very much for watching the video. Thank you.